नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। IPL 2021 में एक से बढ़कर एक शानदार मुकाबले देखने को मिले हैं। सीजन में 28 से ज़्यादा मैच खेले जा चुके हैं, यानी सीजन आधा खत्म हो चुका है। लीग में कुल छप्पन मैच खेले जाते हैं और अब दूसरे राउंड शुरू हो चुके हैं। सीजन के तीसवें मैच में विराट कोहली कप्तानी वाली Royal Challengers Bangalore के सामने इयन मॉर्गन की कप्तानी वाली Kolkata Knight Riders की टीम है। इस सीजन चेन्नई में दोनों टीमें एक बार पहले भी भिड़ चुकी हैं, जहां बैंगलोर ने कोलकाता पर बड़ी जीत दर्ज की थी। बैंगलोर जहां उसी प्रदर्शन को दोहराना चाहेगी, वहीं कोलकाता को पिछले मैच में दिल्ली की टीम ने रौंद कर रख दिया था। टीम को जीत की सख्त जरूरत है। बेंगलुरु टीम ने शानदार शुरुआत की थी और लगातार चार मैच जीते थे, लेकिन पिछले तीन मैचों में टीम को दो हार मिली है और एक मैच टीम ने एक रन से जीता है। टीम के प्रदर्शन में लगातार गिरावट देखने को मिली है। वहीं कोलकाता की हालत तो और भी खराब है। टीम लगातार हारों से परेशान है। टीम सात मैचों में पांच मैच हार चुकी है, जिसमें चार तो लगातार हारे हैं। कप्तान इयन मॉर्गन सही संयोजन तलाशने में अब तक नाकाम रहे हैं। टीम के बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं। ओपनर लगातार फेल हो रहे हैं। पिछले मैच में Shubman Gill ने कुछ रन तो बनाए थे, लेकिन कुछ ज्यादा ही गेंदें खेल ली, जिसका टीम को काफी असर पड़ा। नीतीश राणा, इयन मॉर्गन, Dinesh Karthik से टीम और ज्यादा योगदान की उम्मीद करेगी। गेंदबाजी में भी टीम अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई है। स्पिनरों ने थोड़ा बहुत दबाव टीमों पर बनाया है, लेकिन तेज गेंदबाज एकजुट होकर प्रदर्शन नहीं कर पाए हैं। वहीं अगर बात बैंगलोर की करें तो बैंगलोर ने सीजन की शुरुआत शानदार की थी, लेकिन चेन्नई से मिली हार के बाद टीम के प्रदर्शन में लगातार गिरावट आई है। दिल्ली के खिलाफ टीम हारते हारते बची थी, वहीं पंजाब के खिलाफ टीम को शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। टीम के धुरंधर बल्लेबाज पंजाब के युवा स्पिनरों के सामने ताश के पत्तों की तरह बिखर गए थे। टीम जल्द से जल्द अपनी पुरानी फॉर्म पाना चाहेगी। टीम के लिए अच्छी बात यह है कि सामने कोलकाता है, जो पहले से ही हार से परेशान है। ऊपर से इस सीजन टीम ने कोलकाता को हराया भी है। दोनों ही टीमें जीत की लय को वापस पाने के इरादे से मैदान में उतरेंगी। आपको बता दें, ये मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में शाम के साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।